Hello everyone, welcome back to my channel parenting and education. आज के वीडियो में सभी पेरेंट्स के लिए एक ब्रेकिंग न्यूज़ है। Finally RTE lottery admission 2024-25 का रिजल्ट आउट हो चुका है और इस मामले में जो कोर्ट में केस थी वो फाइनली हाई कोर्ट से ऑर्डर जारी हो चुका है। तो आज के वीडियो में मैं बताऊंगी कि हाई कोर्ट ने अपने आदेश में क्या ऑर्डर जारी किया है और इसका लाभ पेरेंट्स को कैसे आएगा। और आगे के वीडियो में हम देखेंगे कि जो रिजल्ट आउट हो चुका है तो आप अपने बच्चे का रिजल्ट कैसे देखें। चलो तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। RTE lottery admission में हर साल 25% रिजर्व कोटा होता है उन बच्चों के लिए जो बच्चे इकोनॉमिकली वीकर है, जो पुअर बैकग्राउंड से आते हैं। इस साल स्टेट गवर्नमेंट में आरटी के रूल्स में कुछ चेंजेस किए हैं, उसके अकॉर्डिंग सिर्फ एक किलोमीटर के अंदर जितने स्कूल है उतने ही स्कूल में वो एरिया के बच्चे एडमिशन ले सकते थे। मीन्स जो भी सरकारी स्कूल है, जो भी म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के स्कूल्स है या फिर जो अदर गवर्नमेंट स्कीम के अंडर जो स्कूल आते हैं उसी स्कूल में अप, आपके बच्चे एडमिशन ले सकते थे। लेकिन फिर पेरेंट्स ने हाई कोर्ट में दावा किया है और फाइनली हाई कोर्ट से आदेश जारी हुआ है कि इस जो भी रूल है उस रूल के अकॉर्डिंग भी बच्चों को अभी प्राइवेट स्कूल में एडमिशन मिलेगा। और हाई कोर्ट ने जो स्टेट गवर्नमेंट का जो रूल किया था, लॉ है, आरटी के लॉ आप कुछ चेंज नहीं कर सकते हैं, आप नए स्कीम ऑर्डर पास नहीं कर सकते हैं। सो, सभी पेरेंट्स के लिए ये खुशखबरी है कि अब से आरटी में जो रूल पहले से था वही रूल कंटिन्यू किया जाएगा। इस आरटी के रूल में किसी प्रकार के चेंजेस नहीं होंगे। सो, ये बहुत बड़ी खुशखबरी है सभी पेरेंट्स के लिए। मीन्स इसी इसी रूल के अकॉर्डिंग सारे पेरेंट्स अपने बच्चों को प्राइवेट स्कूल में, अच्छे स्कूल में आरटी के थ्रू पढ़ा सकते हैं। और मेरे अभी आने वाले वीडियो में मैं बताऊंगी कि रिजल्ट आउट हो चुका है तो आप अपने बच्चों का रिजल्ट कैसे चेक करें। So keep watching my videos और अगर आप फर्स्ट टाइम चैनल पर नए आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक कीजिए।